26 December 2004 को भारत समेत दुनिया के कई देशों में हिंद महासागर में आई सुनामी ने भारी तबाही मचाई थी। 26 December 2004 का दिन इतिहास में दुखों का ऐसा अध्याय लिख गया जिसे याद करने मात्र से कोई भी सिहर उठे। सो, चलिए इस वीडियो में 26 December 2004 को हिंद महासागर में आए सुनामी के बारे में जानते हैं, जिसकी तबाही से करीब 13 देशों के 2 लाख से ज्यादा लोग समुद्र में समा गए थे। वीडियो शुरू करने से पहले एक रिक्वेस्ट है मेरा आपसे कि नीचे रेड कलर के सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि मेरे आने वाले नॉलेजेबल वीडियो भी आप देख सकें। सो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का ये वीडियो। 26 December 2004 को हिंद महासागर में आए 9.15 की तीव्रता वाले भयानक भूकंप के बाद सुनामी की लहरें उठी थी। इस सुनामी की वजह से समुद्र में करीब 100 फीट ऊंची लहरें उठी थी। सुनामी की इन लहरों ने India, Indonesia, Bangladesh, Sri Lanka, Thailand, Myanmar, Madagascar, Maldives, Malaysia, Seychelles, Somalia, Tanzania और केन्या में भारी तबाही मचाई थी। अकेले भारत में ही सुनामी से 12,000 से अधिक लोगों की मौत हुई थी और 3,000 से ज्यादा लोग लापता हो गए थे। इस सुनामी से देश को करीब 12,000 करोड़ रुपए का आर्थिक नुकसान हुआ था। सबसे ज्यादा 8,000 मौतें तमिलनाडु में हुई थी। इसके अलावा अंडमान निकोबार में 3,000 से ज्यादा, पुदुचेरी में 599, केरल में 177 और आंध्र प्रदेश में 107 लोगों की मौत हुई थी। सुनामी से Sri Lanka में 13 और Maldiv में एक भारतीय की मौत हुई थी। सुनामी ने 13 देशों में 2 लाख से ज्यादा जिंदगियां निगल ली थी। सुनामी ने भारत के अलावा जिन 12 देशों को प्रभावित किया था, उनके यहां मरने वालों की संख्या 2 लाख से ज्यादा थी। सुनामी ने सबसे ज्यादा प्रभावित Indonesia और Sri Lanka को किया। सुनामी के कारण इन दोनों देशों में 18 लाख से ज्यादा लोग बेघर हो गए थे, 50,000 लोग लापता हो गए थे। Indonesia में इस आपदा से 1,28,000 लोग मारे गए थे और 37,000 से ज्यादा लापता हो गए थे। उसके बाद Sri Lanka में 35,000 से ज्यादा लोगों की या तो मौत हुई थी या लापता हो गए थे। हिंद महासागर में आए भूकंप के बाद जब सुनामी आई और पानी की ऊंची ऊंची लहरें करीब 800 किलोमीटर प्रति घंटे की बिजली की रफ्तार से तटीय इलाकों में पहुंची तो लोगों को संभलने का मौका ही नहीं मिला। इसके बाद भारत, Sri Lanka, Indonesia जैसे देशों से हजारों लोग मौत की नींद सो गए। इस सुनामी से भारत के हजारों मछुआरे लापता हो गए थे। बाद में कईयों के शव समुद्र से बहकर तटों की ओर वापस आए थे।
26 मई 2017 को जर्नल साइंस में पब्लिश हुई रिसर्च में सामने आया कि 26 दिसंबर 2004 को आई इस तबाही की वजह हिमालय पर्वत था। दरअसल सुमात्रा में आए भूकंप का केंद्र हिंद महासागर में 30 किलोमीटर की गहराई में रहा, जहां भारत की tectonic plate ऑस्ट्रेलिया की tectonic plate की सीमा को छूती है। हजारों वर्षों से हिमालय और तिब्बती पठार से कटने वाली तलछट गंगा और बाकी नदियों के जरिए हजारों किलोमीटर तक का सफर तय कर हिंद महासागर की तली में जाकर जमा होती रही। हिंद महासागर की तली में जमा होने वाली ये तलछट प्लेटों के बॉर्डर पर भी इकट्ठा हो जाती है, जिसे सब्डक्शन जोन भी कहते हैं, जो तबाही मचाने वाली सुनामी की वजह बनती है। सो, इस तरह से हमने इस वीडियो में 26 दिसंबर 2004 को आई सुनामी के बारे में जाना, जिसने करीब 2 लाख से ज्यादा लोगों की जान ले ली थी। उम्मीद करता हूं दोस्तों कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए कि ये वीडियो आपको कैसा लगा। साथ ही ये वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। सो फ्रेंड्स, इस वीडियो में अब तक के लिए इतना ही। मिलते हैं अपने नए वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए bye bye and take care.